मुझे लगता है कि अगर आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते हैं तो आप लोग करंट से जुड़े रहते हैं। और याद रखिए, आप लोग अगर स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं या सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तब कम से कम आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा। देश दुनिया की जो भी खबरें हैं इनसे जुड़े रहा करिएगा। आपके क्वेश्चन इनसे ही पूछे जाते हैं करंट में, ठीक है। अभी हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर खोला गया है। कहाँ? खजुराहो में। ये खजुराहो कहाँ पड़ता है? छतरपुर जिले में। और छतरपुर जिला कहाँ पड़ता है तो आपको बता देता हूँ, मध्य प्रदेश में। एक बार इसकी लोकेशन देख लीजिए और मध्य प्रदेश के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लीजिए। उसके बाद हम लोग इस जो भी इसके बारे में, खजुराहो के बारे में जो भी पॉइंट है या फिर महाराजा छत्रसाल के बारे में जो भी पॉइंट है आपके, इस पर हम लोग बात कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारी प्यारी पृथ्वी, हमारा प्यारा गोला, इसमें आप देखेंगे एशिया में हमारा प्यारा देश है भारत। और भारत के पड़ोसियों की बात करें तो आप जानते हैं कि ये श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, म्यांमार, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। और सबसे आपको मालूम होगा कि सबसे कम सीमा लगती है पाक अफगानिस्तान से, पीओके वाले हिस्से की, ठीक है। और यहाँ देखेंगे बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा हमारी सीमा लगती है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। जैसे ही आप लोग जाएंगे तो ये देख देखिए आप लोगों को मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। और आप सभी को मालूम है कि मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है, ये भी आप लोग याद रखिए। और आप लोगों को देखने को मिलेगा छतरपुर, ये भोपाल राजधानी हो गई, और यहाँ छतरपुर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यही है आपका खजुराहो। और याद रखिए खजुराहो वही है जो आपका चंदेल शासकों से जुड़ा रहा है। यहाँ काफ़ी राजाओं का, इनका चंदेल राजाओं का शासन भी रहा है। और यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं, अगर आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश के बारे में कुछ पॉइंट पूछे तो याद रखिए पहली बार इसका गठन, मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ था राज्य का? 1 नवंबर 1956 को। इसीलिए आप जानते हैं कि 1 नवंबर को आपका मध्य प्रदेश दिवस भी मनाया जाता है। हो सकता है कि इस टॉपिक से आपका mppsc या एमपी में जो भी एग्जाम होता है उनमें भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और बाकी आपके एग्जामों में भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। और इसके क्षेत्रफल की बात करें तो आप लोगों को मालूम होगा कि छत्तीसगढ़ जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था तब तक ये नंबर नंबर वन पर था आपका क्षेत्रफल के मामले में। जैसे ही आप लोगों ने देखा होगा कि छत्तीसगढ़ 1 नवंबर सन 2000 को अलग होता है तो मध्य प्रदेश क्षेत्रफल के मामले में दूसरे नंबर पर आ जाता है, राजस्थान पहले नंबर पर पहुंच जाता है। और यहाँ याद रखिए, यहाँ आपको बावन जिले देखने को मिलेगा। हाल ही हाल ही में आपका निवाड़ी जिला बनाया गया था, लास्ट जिला, ठीक है। और टीकमगढ़ से अलग करके आपका निवाड़ी जिला बना हुआ है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। और ओरछा जो आप लोग सुनते हैं राम राम भगवान से जुड़ा हुआ क्षेत्र है, तो याद रखिए वो आपका निवाड़ी में पड़ता है, अपना टीकमगढ़ में, ठीक है। और आप लोगों को देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश में विधानसभा सीटों की बात करें तो 230 हैं, लोकसभा सीटें आपकी 29 हैं, राज्यसभा सीटें आपकी 11 हैं। और उच्च न्यायालय की बात करें तो इसकी मुख्य पीठ आपकी जबलपुर में देखने को मिलेगा और खंडपीठ की बात करें तो इंदौर और ग्वालियर में देखने को मिलेगी, ठीक है, ये आप लोग याद रख सकते हैं।
और यहाँ आप देख भी सकते हैं ये है छतरपुर, उत्तर प्रदेश से भी इसकी छतरपुर की सीमा लगती है, दिख रहा है, ठीक है। तो इसी के बारे में हमें बात करनी है। तो हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि मध्य प्रदेश के खजुराहो में महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है और बुंदेलखंड के राजा महाराजा छत्रसाल के नाम पर स्थापित इस कन्वेंशन सेंटर को पर्यटन मंत्रालय के स्वदेश स्वदेश दर्शन योजना के तहत बनाया गया है। तो ये भी आप लोग याद रखिए कि स्वदेश दर्शन योजना है ना जो आपकी पर्यटन मंत्रालय की, इसी के अंतर्गत बनाया गया है। खजुराहो के बारे में बात करें तो यह देश के 19 चिन्हित प्रतिष्ठित पर्यटक स्थलों में से एक है और पर्यटन मंत्रालय ने प्रतिष्ठित पर्यटक स्थल विकास योजना की शुरुआत की और जो कि समग्र दृष्टिकोण को अपनाकर देश के 19 चिन्हित प्रतिष्ठित पर्यटक स्थलों के विकास से संबंधित एक केंद्रीय क्षेत्रक योजना है, ठीक है। और खजुराहो समूह के स्मारकों को यूनेस्को यूनेस्को की विश्व धरोहर विश्व धरोहर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, ठीक है। इससे आपका एक क्वेश्चन और बन सकता है कि इसे कब जोड़ा गया था, आपका विश्व विरासत शहरों की सूची में कब जोड़ा गया था, किसे? खजुराहो को। खजुराहो आप समझते हैं, तो इसी की बात की जा रही खजुराहो की। 1986 में जोड़ा गया था। आप लोगों को मालूम होगा कि मध्य प्रदेश में तीन आपकी साइट हैं जिन्हें यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों में जोड़ा गया है। एक आपका खजुराहो है, इसे 1986 में जोड़ा गया था। सांची का स्तूप है, ये भी आपका मध्य प्रदेश में ही पड़ता है, उन्नीस सौ उन्यास उन्नीस सौ नवासी में जोड़ा गया था। और जो भीमबेटका की गुफाएं हैं ना, इसे 2003 में भी तीन में जोड़ा गया था। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके MPPSC प्रीलिम्स में पूछ लेता है। बाकी भी आपके जो भी एमपी के एग्जाम होते हैं उनमें भी क्वेश्चंस बन जाता है, ठीक है। यहाँ के मंदिर अपनी नागर स्थापत्य शैली और कामुक कामुक मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। और आप लोगों से ये भी क्वेश्चंस बन जाता है कि जो खजुराहो के मंदिर हैं किस शैली में बनवाए गए हैं, तो याद रखिए नागर स्थापत्य शैली के अंतर्गत बने गए हैं। खजुराहो के अधिकांश मंदिर का निर्माण आप देखेंगे आठ सौ पचासी ईस्वी से लेकर दस सौ पचास ईस्वी के बीच चंदेल राजवंश द्वारा बनवाए गए थे, ठीक है, इनका निर्माण करवाया गया। स्वदेश दर्शन योजना के बारे में अगर हम बात करें तो यह है एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है और जिसे वर्ष 2014-15 में देश में थीम आधारित पर्यटन पर्यटन सर्किट के एकीकृत विकास हेतु शुरू किया गया था। और आप लोगों को एक बात बता दूं कि आप समझिए कि जो पर्यटन क्षेत्र है ये भी हमारी अर्थव्यवस्था में एक बहुत बड़ा योगदान देता है, समझ रहे हैं आप लोग। और वर्तमान में 15 थीम आधारित सर्किट हैं, एक बौद्ध, तटीय क्षेत्र, रेगिस्तान, पर्यावरण, विरासत, हिमालय क्षेत्र और कृष्ण, उत्तर पूर्व, रामायण, ग्रामीण क्षेत्र, अध्यात्म, सूफी, तीर्थकर, आदिवासी और वन्यजीव, ठीक है। थीम आधारित पर्यटन पर्यटन सर्किट का विकास पर्यटक अनुभव में वृद्धि करने और रोजगार के अवसरों को बढ़ाने हेतु उच्च पर्यटक मूल्य, प्रतिस्पर्धा और स्थिरता के एकीकृत सिद्धांतों के आधार पर किया जाता है। पर्यटन मंत्रालय इस योजना के तहत सर्किट की सर्किट की अवसंरचना के विकास के लिए राज्य सरकारों, केंद्र शासित प्रदेशों को केंद्रीय वित्तीय सहायता प्रदान करती है और इस इस योजना को स्वच्छ भारत अभियान, कौशल भारत, मेक इन इंडिया आदि जैसी अन्य योजनाओं के साथ तालमेल स्थापित करने के उद्देश्य से भी शुरू किया गया था और ताकि पर्यटन को रोजगार सृजन और देश के सर्व आर्थिक विकास के लिए प्रमुख क्षेत्र के रूप में स्थापित किया जा सके। इनके बारे में भी बात कर लेते हैं, महाराजा छत्रसाल के बारे में भी, क्योंकि इनसे भी आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो चार मई उन्नीस सौ, चार मई सोलह सौ उनचास को बुंदेला राजपूत कबीले में चंपत राय और लाल कुंवर के घर हुआ था इनका जन्म, ठीक है। और वे ओरछा के रुद्र प्रताप सिंह के वंशज हैं और वे एक मध्यकालीन भारतीय योद्धा थे जिन्होंने मुगल साम्राज्य के विरुद्ध लड़ाई लड़ी और बुंदेलखंड में अपना राज्य स्थापित किया था। इनकी डेथ की बात करें यानी कि इनके निधन की, तो 20 दिसंबर 1731 को इनका निधन हुआ था। और आप लोग अगर बुंदेलखंड क्षेत्र से तो आप लोग काफ़ी इनकी वीरता की कहानियां भी सुनते रहते होंगे, समझ रहे हैं आप लोग, काफ़ी चर्चित रहते हैं। मुगल साम्राज्य के विरुद्ध संघर्ष की अगर बात करें तो उन्होंने वर्ष 1671 में मुगल साम्राज्य के विरुद्ध संघर्ष शुरू किया और सर्वप्रथम छतरपुर जिले के नौगांव क्षेत्र पर कब्जा कर लिया था। उन्होंने मुगलों के विरुद्ध तकरीबन 50 वर्ष तक संघर्ष किया और बुंदेलखंड के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया और पन्ना में अपना केंद्र स्थापित किया था। फिर आप देखेंगे बाजीराव प्रथम के साथ संबंध इनके कैसे रहे हैं, तो बाजीराव प्रथम ने प्रथम ने मुगलों के विरुद्ध संघर्ष में छत्रसाल की मदद की थी और बाजीराव प्रथम ने 1728 में मोहम्मद खान बंग, बंग, बंगस के नेतृत्व में मुगल सेना के विरुद्ध सैन्य सहायता भी भेजी थी। पेशवा बाजीराव प्रथम की दूसरी पत्नी मस्तानी छत्रसाल की बेटी थी और आप लोग मूवी भी देखते रहते हैं। अपनी मृत्यु से पूर्व छत्रसाल ने मुगलों के विरुद्ध सहायता के बदले महोबा और आसपास के क्षेत्र बाजीराव प्रथम को सौंप दिए थे। और साहित्य के संरक्षण की अगर बात करें तो उनके दरबार में कई नामचीन कवि भी रहते थे, जिनमें आप देख सकते हैं कवि भूषण का नाम, लाल कवि, बख्शी हंसराज का नाम भी आप लोग सुनते हैं। और दरबारी कवियों द्वारा लिखी गई उनकी स्तुतियों ने उन्हें स्थायी प्रसिद्धि हासिल हासिल की और काफी सहायता भी की, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि धार्मिक मत की बात करें तो वे महामती प्राणनाथ जी के शिष्य थे और महामती प्राणनाथ जी ने राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक मामलों में उनका मार्गदर्शन भी किया। और स्वामी प्राणनाथ जी ने छत्रसाल को पन्ना में हीरे के खानों के बारे में बताया, उनकी वित्तीय स्थिति को मजबूत करने में मदद की है। और आज भी तो आप लोग सुनते रहते हैं पन्ना के बारे में, हीरे के हीरा के बारे में, समझ रहे हैं। और विरासत की बात करें तो मध्य प्रदेश में छतरपुर शहर और उसके जिले का नाम छत्रसाल के नाम पर रखा गया है। और मध्य प्रदेश में महाराजा छत्रसाल संग्रहालय और दिल्ली में छत्रसाल स्टेडियम का नाम भी महाराजा छत्रसाल के नाम पर ही रखा गया है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। और यही कहानी है आपके छत्रसाल की। तो आप लोगों को काफ़ी अच्छा भी लगता होगा कि आपके क्षेत्र से छत्रसाल आते हैं। और इनके बारे में यही पॉइंट आप लोग याद रखिए, इनसे भी सामान्यतः क्वेश्चंस बन जाते हैं कई बार, ठीक है।